नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम निबंध की शैलियों के विषय में जानेंगे। तो आइए दोस्तों, अपने विषय की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, शैली कहने का अर्थ है लिखने का ढंग, यानी निबंध शैली का अर्थ हुआ निबंध लिखने का ढंग या तरीका, यानी कि निबंध किस किस तरीके से लिखा जाता है, निबंध में भाषा कैसी होनी चाहिए, निबंध में वाक्य विन्यास कैसे होने चाहिए, निबंध में शब्दों का चयन कैसा होना चाहिए। जब हम इन प्रश्नों की चर्चा करते हैं तो यही शैली का अर्थ बताता है। दोस्तों, अब शैली के भेद या प्रकार जानने से पहले दो महत्वपूर्ण चीज़ें जान लेते हैं, जैसे अच्छी शैली और बुरी शैली किसे कहते हैं। तो ऐसे निबंध जो पाठक को प्रभावित करते हैं, पाठक को शब्दों के उलझन में नहीं फंसाते हैं, निबंध पढ़ते समय पाठकों का ध्यान भटकने नहीं देते हैं, अच्छी शैली के अंतर्गत रखे जाते हैं। वहीं ऐसे निबंध जो पाठकों को भूल भुलैया में फंसाए रखती है, पाठकों को शब्दों के उलझन में फंसाए रखती है, निबंध पढ़ते समय पाठकों का ध्यान भटकाती है, जहां लेखक के लिए पाठक का कोई महत्व ही नहीं रह जाता है, बुरी शैली के अंतर्गत रखे जाते हैं। अतः निबंध में हमेशा अच्छी शैली का ही प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, अब विषय को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं निबंध की शैलियों की। तो मुख्य रूप से निबंध की पांच शैलियाँ मानी जाती हैं, जिसे हम एक एक कर समझने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों, निबंध की पहली शैली है व्यास शैली। व्यास का अर्थ होता है विस्तार, व्याख्या आदि। अतः व्यास शैली के अंतर्गत छोटे-छोटे सरल एवं सरस वाक्यों के माध्यम से सरल सहज शब्दावली के प्रयोग द्वारा विषय को समझाया जाता है। कई बार व्यास शैली में बात को समझाने के लिए लंबे लंबे वाक्य प्रयोग किए जाते हैं, पर भाषा हमेशा ही सरल और सहज ही होती है। हिंदी में वर्णनात्मक एवं विवरणात्मक निबंधों में व्यास शैली को अपनाया जाता है। हिंदी निबंधकारों में आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर श्याम सुंदर दास, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी आदि ने अपने निबंधों में व्यास शैली को अपनाया है। निबंध की दूसरी शैली है समास शैली।
तो दोस्तों, जहाँ व्यास शैली में विषय को छोटे छोटे वाक्यों में सरल सहज शब्दों के माध्यम से समझाया जाता है, वहीं समास शैली में शब्द और वाक्य दोनों ही संश्लिष्ट रूप में प्रयोग किए जाते हैं। कहने का अर्थ है कि भाषा संस्कृतनिष्ठ तत्सम शब्दों से युक्त होती है तथा कम से कम वाक्यों में अधिक से अधिक बातों को रखने का प्रयास किया जाता है। समास शैली में बड़ी बड़ी बातों को कम वाक्यों में या कम शब्दों में कह दिया जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंधों में इस शैली का व्यापक रूप से प्रयोग हुआ है। निबंध की तीसरी शैली है तरंग शैली। तो दोस्तों, जिस प्रकार तरंग या वेव में लहरें ऊपर नीचे होती है, ठीक उसी प्रकार तरंग शैली के निबंध में भी भाव लहराते हुए प्रतीत होते हैं। भाव कभी तरंग की तरह ऊपर उठते हैं तो कभी नीचे गिरते हैं। इस तरह के निबंधों में लेखक की भावना कभी किसी वस्तु को पकड़ती है तो कभी किसी और वस्तु को। इसमें भाषा का उतार चढ़ाव भी देखने को मिलता है। दोस्तों, माखनलाल चतुर्वेदी जैसे निबंधकारों ने तरंग शैली में खूब निबंध लिखे हैं। निबंध की चौथी शैली है धारा शैली। तो दोस्तों, जिस प्रकार धारा निरंतर एक समान वेग से बहती जाती है, ठीक उसी प्रकार से धारा शैली के निबंधों में भावों की धारा निरंतर प्रवाहमान होकर एक गति से चलती है। इस तरह के निबंधों में भावना का आवेग तथा भाषा का स्तर एक समान गति में प्रवाहित होता है। इस शैली के निबंध सरदार पूर्ण सिंह ने खूब लिखे हैं। निबंध की पांचवी और अंतिम शैली है विक्षेप या pralap shaili. तो दोस्तों, विक्षेप एवं pralap shaili का प्रयोग आत्मपरक एवं भावात्मक निबंधों में होता है। इस शैली में भी भावों की प्रधानता होती है, परंतु भावों की धारा कहीं-कहीं उखड़ती हुई दिखाई पड़ती है। साथ ही कहीं-कहीं भावों में रूखापन भी दिखाई पड़ता है। इस तरह के निबंधों की भाषा प्रायः सामान्य होती है। आधुनिक काल में लिखे जाने वाले अनेक निबंध में इस शैली का प्रयोग देखने को मिलता है। यह साधारणतः नए निबंधकारों के निबंधों में भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों, इन पांच प्रमुख निबंध शैलियों के अतिरिक्त हिंदी में व्यंग्य शैली, आलोचनात्मक शैली, आलंकारिक शैली, प्रसाद शैली, प्रतीकात्मक शैली, बिंबात्मक शैली, चित्रात्मक शैली, samvadatmak shaili आदि अनेक शैलियों में निबंध लिखे जाते हैं।
तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारा आज का यह विषय यहीं समाप्त होता है। आपको यह विषय कैसा लगा कृपया कमेंट में अवश्य बताएं। तो फिर शीघ्र ही मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।